हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel Uttarakhand GK with PK में। तो दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है प्रमुख व्यक्तित्व में, जिनमें की है कौन? बछेंद्री पाल, जो कि उत्तरकाशी के नकोरी गांव के रहने वाली हैं और भारत की और उत्तराखंड की पहली एवरेस्ट फतह करने वाली महिला हैं। तो दोस्तों, प्रमुख व्यक्तित्व जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है हमारी परीक्षाओं के लिए, खासकर अभी जो वैकेंसी आएगी पुलिस के लिए, फॉरेस्ट गार्ड के लिए, वीपीडीओ के लिए और वीडीओ के लिए। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का टॉपिक बछेंद्री पाल। तो दोस्तों, पहले बात करते हैं बछेंद्री पाल कौन थी। पर्वतारोही थी बछेंद्री पाल और इनका जन्म हुआ था 24 मई उन्नीस सौ चौवन में नकोरी गांव में, जो कि पड़ता है हमारे उत्तरकाशी में। इनके जो पिता थे वो थे श्री किशन सिंह पाल, जो कि एक कृषक थे। इनकी जो आत्मकथा है वो है Everest my journey to the top, 1989 में लिखी थी इन्होंने। और इनका जो पूर्व पेशा था, यानी पूर्व पेशा मतलब जो पर्वतारोही बनने से पहले इनका पेशा था वो था शिक्षिका। 1981 तक शिक्षिका थी, एक टीचर थी। वर्तमान पेशा मतलब इस टाइम जो उनका वर्तमान पेशा है 1984 से ये टाटा स्टील कंपनी में बतौर पर्वतारोही प्रशिक्षक हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, 12 वर्ष की आयु में सर्वप्रथम 400 मीटर की चोटी फतह की थी। कोई उत्तराखंड की चोटी होगी वो उन्होंने फतह की थी। नेक्स्ट पॉइंट, उन्नीस सौ चौरासी में भारत का चौथा एवरेस्ट अभियान, यानी इस अभियान का नाम था एवरेस्ट 84, शुरू हुआ था, जिसमें बछेंद्री पाल सहित 7 महिलाएं 11 पुरुष थे। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा, 7 महिलाएं 11 पुरुष, कुल मिलाकर 18 सदस्य थे मिलाकर बछेंद्री पाल को। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, 23 मई उन्नीस सौ चौरासी को अपराह्न एक बजकर सात मिनट पर, अपराह्न मतलब दोपहर के बाद एक बजकर सात मिनट पर विश्व की सबसे ऊंची चोटी सागरमाथा को क्या किया था, तिरंगा फहरा दिया था वहाँ पे, यानी सागरमाथा मतलब माउंट एवरेस्ट। अब दोस्तों इसमें बड़ा कंफ्यूज होता है, 23 मई उन्नीस सौ चौरासी को क्या किया था इन्होंने, माउंट एवरेस्ट फतह किया था, और इनका जन्म हुआ था वो हुआ था 24 मई को। तो 23 मई और 24 मई बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट है, इनमें कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा, ऐसा करने वाली विश्व की पांचवी महिला जबकि भारत की पहली महिला थी। मतलब जो विश्व में पांचवा स्थान है इनका एवरेस्ट फतह करने में, और भारत की ये पहली महिला थी, यानी उत्तराखंड की भी पहली महिला थी। बछेंद्री पाल को उन्नीस सौ बयासी में नेहरू पर्वतारोहण संस्थान में दाखिला मिला था, वो भी बड़ी मुश्किलों के बाद मिला था क्योंकि ये भी एक गरीब परिवार से थी। उन्नीस सौ छियासी में बछेंद्री पाल ने यूरोप की सबसे ऊंची चोटी माउंट ब्लैक, माउंट ब्लैक को फतह किया था कब, उन्नीस सौ छियासी में। उसके बाद 2008 में पाल ने अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी किलिमंजारो को भी फतह किया था।
उन्नीस सौ निन्यानवे में बछेंद्री पाल ने Vijay rally to the Kargil शुरू की थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, Vijay rally to the Kargil कब शुरू की? 1999 में। उसके बाद उन्नीस सौ तिरासी में बछेंद्री पाल ने गंगोत्री, माणा, रुद्रगिरा आदि अभियानों की क्या सदस्य रही है? कौन? बछेंद्री पाल। बछेंद्री पाल ने उन्नीस सौ छियासी में यूरोप की सबसे ऊंची चोटी यानी माउंट ब्लैक फतेह की थी। सॉरी ये दोबारा आ गया। कब की थी? उन्नीस सौ छियासी में यूरोप की सबसे ऊंची चोटी माउंट ब्लैक। उसके बाद उन्नीस सौ चौरानवे में पाल ने यानी बछेंद्री पाल ने हरिद्वार से कलकत्ता तक, यानी ये 2500 किलोमीटर के एक अभियान था, इसका नेतृत्व किया था किसने? बछेंद्री पाल ने। इसकी प्रमुख थी दल की। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा ये भी। उसके बाद आते हैं हमारे सम्मान, जो इन्हें सम्मान मिले हैं वो है सबसे पहले मिला इनको पद्मश्री। कब मिला? उन्नीस सौ चौरासी में भारत सरकार ने दिया इनको पद्मश्री। उसके बाद अर्जुन अवार्ड उन्नीस सौ छियासी में। उसके बाद इनको मिला कोलकाता सरकार की तरफ से Kolkata ladies study group award, ये मिला है उन्नीस सौ छियासी में। उसके बाद नेशनल यूथ अवार्ड ये मिला इनको उन्नीस सौ पिचासी में। गिनीज बुक यानी वर्ल्ड रिकॉर्ड में इनका नाम दर्ज है, ये कब हुआ? 1990 में। बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा आने वाली परीक्षाओं के लिए। उसके बाद उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा यश भारती सम्मान उन्नीस सौ पचानवे में, यानी उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा, क्योंकि उस टाइम उत्तराखंड का गठन नहीं हुआ था तो उत्तर प्रदेश में ही आती थी, तो उत्तर प्रदेश सरकार हो गई यश भारती सम्मान उन्नीस सौ पचानवे। उसके बाद हेमवती नंदन बहुगुणा यूनिवर्सिटी द्वारा इन्हें क्या डीलिट की उपाधि दी गई, कब दी गई? उन्नीस सौ सत्तानवे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद इनको मिला है महिला शिरोमणि सम्मान उन्नीस सौ सत्तानवे में। उसके बाद दोस्तों नेशनल एडवेंचर अवार्ड, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आ सकता है आने वाली परीक्षाओं में। नेशनल एडवेंचर अवार्ड कब दिया गया बछेंद्री पाल को? उन्नीस सौ सत्तानवे में। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है मध्य प्रदेश सरकार द्वारा वीरांगना लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय सम्मान कब दिया गया बछेंद्री पाल को? 2013-14 में। तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, ये आपको किसी एक बुक में नहीं मिलेंगे और आने वाली उत्तराखंड की परीक्षाओं में बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे ये पॉइंट। तो दोस्तों लाइक कीजिए वीडियो और कमेंट कीजिए, और जिससे आपको हमारी वीडियो जो है समय पर प्राप्त होती रहे इसके लिए बेल आइकन दबाइए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। Thank you for watching.